ये आपको डिफरेंशिएट करना है। तो डिफरेंशिएट करने के लिए बोला खाली, और कुछ नहीं बोला। तो सबसे पहले जैसे कि मैंने पहले बता चुका हूं पहले क्वेश्चन में, आपने इसको y मान लेना है, इसको y मान लीजिए, ये लेट कर लिया हमने, ठीक है, यहां तक सही है। अब आपने इसको डिफरेंशिएट करना है, यानी कि dy by dx आपको निकालना है। तो dy by dx जो भी होगा वो आपका आंसर होगा। अब इसमें एक फार्मूला मैं आपको बता देता हूं, जो कि पहले भी बता चुका हूं मैं आपको, बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट फार्मूला है, वो है आपका ये वाला फार्मूला, छठा फार्मूला। इस छठे फार्मूले पे आप ध्यान दीजिए, ये जो लिखा है ये फार्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है और इसी फार्मूले का हम यूज करेंगे सोल्व करने में इसको। तो मैं इसको दोबारा एक बार फिर भी लिख देता हूं, ये फार्मूला मेरा है, इनफैक्ट मैं इसको थोड़ा उल्टा करके लिखना चाहता हूं, x equals to e की पावर ln x, ये लिखना चाह रहा हूं मैं। कहने का मतलब ये है, जो भी यहां पर है वो यहां पर लिखना होता है, जो भी यहां पर है वो यहां पर लिखना होता है। तो ये फॉर्मूला आपका बहुत ज्यादा यूज होगा इस तरह के क्वेश्चंस को करने में, ठीक है। किताबों में ये u और v मान के किया जाता है, बट इस तरीके से करोगे ना तो ज्यादा आसान पड़ेगा। तो मैं करके बताता हूं कैसे होगा। तो सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। तो ये जो आपका y है, y equals to, अब देखो इसमें मैं ये चीज इस्तेमाल करने जा रहा हूं, कैसे? आप ये सारा x की तरह देखो, ये सारा आप x की तरह देखो, कैसे? जैसे ये है, तो ये क्या होगा, e की पावर ln x, तो यानी कि e की पावर ln whatever, समझ गए? तो ये देखो लिख के दिखाता हूं आपको मैं, ये हटा देता हूं। तो ये आपका हो जाएगा e की पावर ln whatever, जो भी आपका ये सारा ये लिख दिया ऐसे, और बिल्कुल इसी तरह से इसको भी लिख दिया e की पावर ln whatever, ये x की पावर में है ये ऐसे। बोलो ये बात समझ में आएगी नहीं आई? आ गई अच्छे से। अच्छा, अब यहां पर लगा देते हैं हम log की प्रॉपर्टी। log की प्रॉपर्टी कौन सी वाली? ये वाली, कि ln m की पावर n, तो ये n आगे आ जाता है, ये वाली प्रॉपर्टी, ये वाली प्रॉपर्टी लगा रहे हैं इसके अंदर। तो इस केस में हमने ये वाली प्रॉपर्टी अगर लगाई तो ये जो x है ये कूद के आगे आ जाएगा यहाँ पर, तो क्या हो जाएगा, e की पावर x multiply में ln x plus 1 upon x। और इस वाले केस में क्या होगा, इसमें ये आ जाएगा पूरा आगे 1, ये चीज पूरी आगे आ जाएगी, ये चीज जो है ना ये पूरी, ये कूद के यहां पर आगे आ जाएगी ऐसे, इसके मल्टीप्लाई में आगे। तो यहाँ आ जाएगा आपका 1 प्लस 1 अपॉन x multiply में ln x, ठीक है। तो ये आपका y बन गया इस तरह से। अब यहां पर आप इसको डिफरेंशिएट कर दीजिए with respect to x, differentiate with respect to x। अब डिफरेंशिएट करना शुरू करते हैं, तो यहां तो आपका बनेगा dy by dx। अब यहां पर लग रहा है आपका चेन रूल, और चेन के साथ प्रोडक्ट रूल, और प्रोडक्ट में फिर चेन है, ठीक है। देखो बताता हूं कैसे है। अगर इस वाले फंक्शन की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले इसमें देखो रफ में बताता हूं, पहले तो e का होगा, पहले तो इस e का होगा, जो भी होगा e का, e की पावर x के हिसाब से करेंगे। उसके बाद आपका प्रोडक्ट रूल लग रहा है, देखो ना अंदर प्रोडक्ट रूल लग रहा है, और प्रोडक्ट रूल के अंदर करते करते आपका ये वाला हिस्सा चेन रूल से होगा। इस वाले हिस्से के अंदर चेन रूल भी है, चेन रूल भी नजर आ रहा है, ठीक है। तो ये करके बताता हूं कैसे होगा। तो सबसे पहले देखिए e की x का क्या होता है, e की x ही होता है। अब e की x की बजाय ये सारा रखा हुआ है, x नहीं है, ये सारा है। तो ये जो भी है e की x का e की x, तो यही सारा भरना है आपको यहां पर, तो यही भर दो। ऐसे भर दिया हमने x ln x plus 1 upon x। तो क्योंकि चेन रूल, यहां पर चेन रूल भी है साथ साथ, पहले चेन रूल भी है, उसके बाद प्रोडक्ट रूल की ओर डाइवर्ट हुए हम। तो चेन रूल की वजह से आपको इस वाले पार्ट का डिफरेंशिएट करना है अब, ठीक है। अब इस वाले पार्ट का डिफरेंशिएशन प्रोडक्ट रूल से होगा, तो करते हैं। तो इसमें क्या है, अब इसमें आपका दो कहानी है, देखो इसको रब कर देते हैं। इसमें जो है आपकी दो कहानी है, आपके दो फंक्शन है, एक फंक्शन ये है और एक फंक्शन इसमें ये है, दो फंक्शन है इसमें। तो पहला फंक्शन दूसरे का डेरिवेटिव, अब इसका डेरिवेटिव आपका चेन रूल से है, तो पहले तो ln का करोगे, ln का क्या होगा 1 अपॉन what ever जो भी है आपका 1 प्लस 1 अपॉन x, और मल्टीप्लाई में अब इसका डेरिवेटिव, इसका डेरिवेटिव क्या होगा, x का हो गया 1 प्लस, अब 1 अपॉन x का क्या होता है, डायरेक्ट याद रखिए minus 1 upon x square direct. तो माइनस 1 अपॉन एक्स स्क्वायर, तो एक काम करो, जो मैंने प्लस लिखा है ना इसको डायरेक्ट ही लिख देता हूं मैं माइनस 1 अपॉन एक्स स्क्वायर। तो ये जो हिस्सा आया है आपका, ये इतना इतना इसका डैश है, ये जो हिस्सा है ये इसका डैश है, समझे, डेरिवेटिव है इसका ये। तो ये आपको डैश हटा देता हूं ताकि कंफ्यूजन ना रहे, इसको भी हटा देता हूं। और उसके बाद प्लस, अब दूसरा फंक्शन, दूसरा फंक्शन यही है आपका नीले वाला, इसको एज it is लिख दीजिए। और पहले का डेरिवेटिव, पहले का डेरिवेटिव x का आपका क्या होता है, 1 होता है, तो 1 होता है तो उसको लिखने की जरूरत ही नहीं है हमें, वैसे तो लिख लो या चलो लिख देते हैं ताकि पता रहे इस तरह से। तो ये हमारा पूरा डेरिवेटिव कंप्लीट हो गया। अब बारी आती है नेक्स्ट की। तो नेक्स्ट की जो है मैं काम करता हूं नेक्स्ट पेज पे कर लेता हूं। तो पहले तो यहाँ प्लस लगा देते हैं, फिर नेक्स्ट पेज की ओर चलते हैं। ये यहां पर करना शुरू करते हैं नेक्स्ट पेज पे। तो क्या आएगा, सबसे पहले देखिए क्या है ये वाला। तो इनफैक्ट मैं इसको लिख लेता हूं ताकि आपका ध्यान रहे इस पे। हमारा क्या है ये e की 1 plus 1 upon x ln x है ये, इस पे देखना। तो प्लस में आगे कंटिन्यू कर रहे हैं, इसके अंदर ही यहां से आगे कंटिन्यू कर रहे हैं, यहां से कंटिन्यू कर रहे हैं आगे। तो यहां पर आएगा सबसे पहले e की x का तो e की x ही हो गया, e की x का तो e की x ही होता है, तो यानी कि ये 1 प्लस 1 अपॉन x और ln x as it is लिख दिया यही, ठीक है। अब प्रोडक्ट रूल आ गया इसमें,
पहला फंक्शन दूसरे।
ठीक है। तो पहला फंक्शन, अब इसमें दो फंक्शन नजर आ रहे होंगे आपको, एक तो फंक्शन ये है और एक फंक्शन ये है। तो पहला फंक्शन यानी कि पीले वाला एज it is, दूसरे फंक्शन का डेरिवेटिव ln x का 1 अपॉन x plus दूसरा फंक्शन ln x और पहले फंक्शन का 1 का 0 और 1 अपॉन x का माइनस 1 अपॉन एक्स स्क्वायर। थोड़ा सा गैप दे दो, नहीं तो आपको ऐसा लगेगा कि log में ही है, इसलिए मैंने यूजुअली थोड़ा सा गैप दे देता हूं, आगे भेज देता हूं ऐसे, ये थोड़ा सा आगे कर दिया हमने, ठीक है। और इसको रब कर देते हैं, हमने यूज करा था। तो यानी कि आपका जो dy by dx है वो क्या बन जाएगा, अब उस पर बात करते हैं, ठीक है। तो देखिए एक तो ये आएगा पूरा और उसके बाद ये आएगा, इसको सिंप्लीफाई करेंगे हम। बट ये चीज देखिए, ये चीज किससे बनी है, ये इससे बनी है, ये इससे बनी है, या फिर इससे बनी है। तो बेटर ये है कि इसको लिखने की बजाय आप इसको वापस ये लिख दो, ये चीज आपका ये पूरा और ये पूरा एक ही बात है, है ना। ये इसी से तो बनाया हमने, देखो ये देखो ये ऐसे बनाया था, फिर ये बनाया था, फिर ये, तो आपका देख ही रहे हो। तो उसको वापस रिटर्न करने जा रहे हैं, इसको रब कर देते हैं, इसको हमने हाईलाइट किया था बस खाली, और ये हमने कर दिया रब। अब ये लिख देते हैं इसकी जगह, तो क्या लिख देते हैं हम, x plus 1 upon x की पावर x, और फिर आपका ये सारा। अब इस सारे में भी आप क्या करो, देखो ये जो नीचे वाला पोर्शन है इसमें एलसीएम ले लो, तो एलसीएम लिया जाएगा तो देखो थोड़ा सा दिमाग में करना पड़ेगा, यहां पर आएगा एक्स स्क्वायर और ऊपर जाएगा x, तो ऊपर एक्स स्क्वायर हो जाएगा क्योंकि x की मल्टीप्लाई है, तो क्या बचेगा x square upon x square plus 1, ठीक है। लिखते हैं x square upon x square plus 1, और मल्टीप्लाई में क्या है आपका x square minus 1 upon में एक्स स्क्वायर, यहां भी एलसीएम ले लिया, तो ये हो जाएगा आपका एक्स स्क्वायर माइनस 1 अपॉन में एक्स स्क्वायर। अच्छा ये कट रहा होगा, ये काट दो, ये कट गया। आगे क्या है फिर, आगे ये है, आगे इसमें ऐसी एज it is लिख दो, इसमें तो कोई ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है। ln आपका x plus 1 upon x plus, अब कंटिन्यूशन पार्ट ये वाला है, अब इसको करते हैं। तो ये चीज किससे बनी थी हमारी, ये चीज हमारी इससे बनी थी, तो इसको रिटर्न कर दो, x की पावर 1 प्लस 1 upon x, तो ये लिख देते हैं x की power 1 plus 1 upon x, ये रिटर्न कर दिया। अब इसके बाद बचा हुआ पोर्शन ये लिखेंगे, ये वाला पोर्शन। तो इस वाले पोर्शन में क्या कर सकते हैं, इसमें आप एलसीएम लेंगे तो x plus 1 upon में x square, x plus 1 upon में x square, क्यों, इन दोनों की मल्टीप्लाई होगी ना, अपॉन में x square. और ये जो है ना पीछे अच्छा नहीं लग रहा, इसको आगे लिख दो, इसको आगे लिख दो माइनस के 1 अपॉन में एक्स स्क्वायर और ln x, ये हो गया आपका। अब इसको लास्ट में आंसर दे देते हैं अच्छे से, x plus 1 upon x की पावर x, और यहां पर आपका बन जाएगा x square minus 1 x square plus 1 और plus ln x plus 1 upon x, और यहाँ पर आपका बनता है x और उसकी पावर है 1 प्लस 1 अपॉन x, और यहाँ पर आपका क्या बचता है ये, इसको एक काम करिए x plus 1 minus ln x और पूरे के अपॉन में x square है, क्योंकि दोनों में एलसीएम ले सकते हो ना, सिंपलेस्ट फॉर्म में आंसर देना होता है। तो ये आपका फाइनल आंसर हो गया। इसका आंसर यूजुअली लंबा ही आता है, छोटा नहीं आता। अब ज्यादा से ज्यादा आप क्या कर सकते थे, जैसे x square है तो इसमें -2 और कर सकते हो आप, इस x को हटाएंगे, एक्सपोनेंट का लाल लगाएंगे तो ये जब ऊपर जाएगा तो x की पावर -2 हो जाएगा, इसमें -2 और कर सकते हो तो 1 अपॉन x minus 1 answer हो जाएगा इसमें। ज्यादा से ज्यादा ये और कर सकते हैं, पर ये हम इसलिए नहीं कर रहे क्योंकि जो आंसर मैच कराएंगे ना तो आंसर में ये चीज हो सकता है जो इवेल्युएटर है वो उस चीज पे ध्यान दे, ये चीजें बनती हैं इसमें दोबारा, इस तरह के क्वेश्चन में हमेशा इस तरह की चीजें बनती है। तो फाइनल आंसर आपका आ चुका है, इसको हाईलाइट कर दीजिए, ये आपका फाइनल आंसर है, ठीक है।